ओम शांति। ज्ञान रत्नों का भंडार शिव बाबा रोज़ हमें ज्ञान देकर हमें भरपूर करते हैं। जो बातें बाबा हमें सुनाते हैं उसे सुनकर हम रिफ्रेश होते हैं। और अभी तक जो हमने अज्ञान काल में सुना है, बाबा कहते हैं हम सबको भूल जाओ और केवल जो शिव बाबा सुनाते हैं उसे ही सुनो, किसी और से नहीं। तो आज सवेरे हमने जो बाप दादा के साकार रूप के चले हुए महावाक्य सुने, उनके विशेष बिंदुओं को हम रिवाइज करते हैं। कंट्रास्ट की बातें। पहले हम पावन थे, अभी पतित बने हैं। पतित बहुत होते हैं, पावन थोड़े होते हैं। सतयुग में सब हैं पावन, कलयुग में सब हैं पतित। देहधारियों को भगवान नहीं कह सकते। भगवान निराकार शिव को कहा जाता है। भारत स्वर्ग था, अभी नरक है। तुम कहते हो जो आत्माएं अपने बाप को नहीं जानती हैं वे नास्तिक हैं। वे लोग कहते भक्ति नहीं करते, वे नास्तिक हैं। वे कहते हैं कृष्ण भगवान उवाच, तुम कहते हो शिव भगवान उवाच। आत्मा के साक्षात्कार के विषय में कौन-कौन सी बातें समझानी हैं? हमने आत्मा का साक्षात्कार किया है। आत्मा ज्योति बिंदु है। आत्मा में ही अच्छे व बुरे संस्कार हैं। आत्मा की सारी नॉलेज हमें मिली है। जब तक आत्मा का साक्षात्कार नहीं किया था तब तक देह अभिमानी थे। अभी हमें परमात्मा द्वारा गॉड रियलाइजेशन और सेल्फ रियलाइजेशन हुआ है। हम बच्चे क्या जानते हैं? ये शरीर छोड़ बाप के साथ वापस जाना है। ये सारी दुनिया विशियस है। पुनर्जन्म लेते लेते हमको नीचे उतरना ही है। बाप आए हैं साथ ले जाने। भगवान के विषय में पतित तो भगवान हो नहीं सकता। देहधारियों को भगवान कह नहीं सकते। भगवान निराकार शिव को कहा जाता है। भगवान बाप एक है, वर्षा उनसे मिलता है। भगवान उवाच, मनुष्य सब पतित हैं। शिव बाबा की महिमा, सर्वशक्तिमान, पतित पावन, गीता ज्ञानदाता, ज्ञान का सागर, निराकार। याद से प्राप्तियां। याद से हम पावन बनेंगे, स्वर्ग का मालिक बनेंगे, वर्षा मिलेगा, विकर्म विनाश होंगे, विकर्माजीत बनेंगे। मनसा महादानी बनने से फायदे। मास्टर सर्वशक्तिमान का वरदान प्राप्त होता, संकल्प वश हो जाते, संकल्पों को एक सेकंड में जहां चाहे टिका सकते, चंचल संकल्प वालों को थोड़े समय के लिए अचल व शांत बना सकते।
धारणा क्या करनी है? देही अभिमानी रहने का अभ्यास करना है। अपने को आत्मा समझ फिर परमात्मा बाप से सुनो। पावन दुनिया में चलना है तो पतित दुनिया में बुद्धि योग निकाल देना है, विकार में नहीं जाना है। मुरली की पॉइंट नोट कर रिपीट कर दूसरों को सुनानी है। सवेरे सवेरे उठकर विचार सागर मंथन करना है। सबको पहले पहले बाप का परिचय देना है। तो ये थी Aaj ki Murli से कुछ विशेष बातें। हम सारा दिन सेल्फ रियलाइजेशन, गॉड रियलाइजेशन पर अटेंशन देंगे, देही अभिमानी स्थिति का अभ्यास करेंगे और अगर पावन दुनिया में जाना है तो जैसा बाबा ने कहा, सारा दिन इस पुरानी पतित दुनिया से अपना बुद्धि योग निकाल कर रखेंगे। इसकी प्रैक्टिस भी हम अवश्य करेंगे। ओम शांति।